हेलो दोस्तों, welcome to golden flute. दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ सारे गमा पधनिसा फ्लूट पे कैसे बजाने का, how to play sa re ga ma pa on a flute. दोस्तों इसके पहले ऑलरेडी मैंने दो तीन वीडियो डाले हैं जिसमें सारे गमा पधनिसा कैसे बजाने का वो विजुअल में बताया है। अभी इसमें मैं कुछ डायग्राम के साथ आपको बता रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये सा लिखा है मैंने, और यहाँ पे ये जो होल दिख रहा है ऊपर, वो जो होल है वहाँ से हम ब्लोइंग करते हैं, मतलब हवा फूकते हैं, और बाकी के ये जो छः से होल है बाकी के वो अपने बांसुरी के आगे के होल है। तो दोस्तों आप अभी यहाँ देख सकते हो जब हम यहाँ से ब्लोइंग करते हैं तब ये तीन होल अगर आप क्लोज करोगे तब बजेगा सा। कौन से? ये पहले जो तीन होल है वो पूरे क्लोज होने चाहिए और ये ओपन होने चाहिए, तब बजता है सा। उसके बाद आया रे। रे को क्या करने का चाहिए हमें, ये दो ही होल हमें क्लोज करना है, बाकी सब ओपन, तब जाके बजेगा रे। उसके बाद आएगा ग। ग में सिर्फ लास्ट वाला जो होल है वो क्लोज करने का, बाकी पांचों होल जो है वो ओपन होना चाहिए, तब जाके बजेगा ग। और उसके बाद है म। म के लिए थोड़ा सा अलग है दोस्तों, जो म है वो हाफ नोट छोड़ना है। हाफ नोट मतलब यहाँ पे मैंने डायग्राम में देख सकते हो आप, आधा मैंने कट किया है इतना, तो उतना ही हमें कट करना है, तब जाके वो म बजेगा। बहुत सारे लोग म में म बजाते टाइम गलती करते हैं, क्योंकि कोई लोग ज़्यादा छोड़ते हैं, कोई लोग कम छोड़ता है। क्योंकि बहुत बार क्या होता है जब हम म बजाते हैं तो हमें लगता है वो साउंड प्रॉपर नहीं बज रहा है, जो म, म लग नहीं रहा है, इसलिए हम क्या करते हैं वो होल थोड़ा ज़्यादा खोलते हैं। मगर आप अपनी मर्जी से मत करो, आप एक तो किसी को पूछो कि मैं जो म बजा रहा हूँ वो बराबर है या नहीं, नहीं तो खुद उस पर ज़्यादा स्टडी करके समझ लो कि वो म कैसे बजाने का है। अगर उसके लिए आपको कोई दिक्कत आ रहा होगा तो मुझे कमेंट में डालो, मैं उसके लिए भी विजुअल वीडियो कोई बनाऊंगा जिसमें मैं डिटेल दिखाऊंगा म कैसे बजाने का। उसके बाद आया अभी प। दोस्तों इसमें और इसमें अलग फ़र्क यही है, यहाँ पे म मतलब जब हम बजाते हैं तो ब्लोइंग करते हैं तो सिर्फ यहाँ से एयर पास होता है, एयर यहाँ से ही पास हो जाती है, इसकी वजह से हमें ज़्यादा ताकत नहीं लगाना पड़ता। मगर अब जब हम प बजा रहे हैं, अब सब होल क्लोज है बराबर, तो हवा जब पास होगी तो यहाँ से जाकर यहाँ एंड से यहाँ से पास होगी, यहाँ का जो होल है वहाँ से हवा पास होगी। इसलिए यहाँ पे ध्यान ये देना है कि हमें प बजाते टाइम पे हमारा एयर प्रेशर शुड भी ज़्यादा होना चाहिए। एयर प्रेशर अगर ज़्यादा रहेगा तभी जाके वो प बजेगा और वो अच्छा साउंड आएगा। अगर प में आपकी एयर कम रहेगी, एयर प्रेशर कम रहेगा, उससे यह होगा कि आपका प जो है वो मध्य सप्तक में प बजेगा या मंद्र सप्तक में बजेगा, सॉरी मध्य सप्तक में बजेगा, तो तार सप्तक का जो प है वो नहीं निकलेगा और वो सारे गमा पधनिसा गलत हो जाएगा। इसके लिए प बजाते टाइम पे एयर प्रेशर से यहाँ से एयर प्रेशर बढ़ाने का है हमें, क्योंकि अभी हम ऊपर के स्वर के ऊपर जा रहे हैं।
उसके बाद आया ध। ध को भी क्या करने का, सब होल क्लोज, सिर्फ लास्ट वाला एक होल ओपन, क्योंकि तब भी यहाँ से तीनों से हवा पास होकर यहाँ से पास होती है, यहाँ से और यहाँ से, इसलिए ध को भी जो पांच होल है वो क्लोज करने का। नी को ये चार होल है वो चार होल क्लोज करने का, लास्ट के दो ओपन रखने के। सा को फिर से तीन, अपना यही सिर्फ इसमें और ये सा में और ये सा में डिफरेंस यही है दोस्तों कि ये जो सा है ये सा, सा है मध्य सप्तक का, ये है सा तार सप्तक, तीव्र सप्तक का सा है। तो इसलिए तीव्र सप्तक बजाने के लिए हमें एयर प्रेशर बहुत ज़्यादा मेंटेन करना पड़ता है और तब जाके वो तीव्र सा बजता है। दोस्तों इसके लिए अभी आप बहुत सारी अच्छी प्रैक्टिस करो, सारे गा मा प ध नि सा, सा नि ध प म ग रे सा, जो मैंने वीडियो बताया है, इसके पहले भी ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियो डाले हैं, उसको भी आप फॉलो करो, जल्दी ही आपके फिंगर में भी बदलाव आएंगे। मैंने गमक कैसे बजाने का है वो भी डाला है। गमक प्रैक्टिस करते टाइम पे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप जब जब तक आपको प्लेन पूरा बजाना नहीं आ रहा होगा तो आप गमक पर फोकस मत करो। जब आपको प्लेनली जब आपके सरगम या नोटेशन गाने या फिर आपके अलंकार है वो अगर आप अच्छे तरह से बजा रहे हो, उसको अगर लग रहा है आपको आप बजा पा रहे हो, तभी जाके आप उस पर गमक की प्रैक्टिस करो। और दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण। और दोस्तों ये जो पार्ट है ये फर्स्ट पार्ट है हमारे चैनल का, क्योंकि इसके पहले बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मुझे ये रिक्वेस्ट किया था कि आप सीक्वेंस वाइज हमें बताओ कि प्रैक्टिस कैसे कैसे करना है, तो इसके लिए ये पहला वीडियो है जिसमें मैंने बताया है अभी एकदम बेसिक के सारे गामा पदने से कैसे बजने का। अगला वीडियो जो रहेगा उसमें मैं अलंकार दिखाऊंगा, अलंकार की प्रैक्टिस धीरे धीरे एक एक अलंकार कौन सा कौन सा प्रैक्टिस करना है, इससे आप बेसिक एकदम आपके सब क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों अब तक के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।